वित्रों आज मानिय उच्चे नियायले ने श्री केजरीवाल के संदर्ब में जो निर्णे दिया है उससे तथ्चों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कटर इमानदार का किरदार धारदार तथ्थ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है इस हमानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं कह रहे है उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनवती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वो अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुस पश्ट का है कोट क्लारिफाइज देट पेटीशन इस फॉर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इलीगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि आरेस्ट ही इलीगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे दूसरा विश है बहुत इस पष्ट मैं आपके सामने उद्धर्द करना चाहता हूँ बार बार हम लोग कहते थे साक्षे जाँच एजिंसी उन्हें दिये हैं और वो न्याले के समकष है ना हमारे पास हैं ना किसी अन्हें के पास हैं इसलिए उस पर दयानबाजी निरर्थक है इस पष्ट रूप से कोट कह रहा है कि जो साक्षे दिये गए उससे प्रतीत होता है कि वह नीती बनाने में बाकाइदा कंस्पाइड दे एक्साइज पॉलिसी और फिर लिखा हुआ है वाज इन्वालेशन अफ एक्साइज पॉलिसी और उससे प्राप्त चीज को अवांचित अपराधिक चीजों में प्रयोग किया गया और फिर उसके बदले में धन प्राप्त करने में अपनी दूसरी भूमी का यानि आम आदनी पार्टी के सयोजक के रूप में करता धरता थे उसके उपरां मानी नियाले ने एक और गंभीर अब्जरवेशन दिया है अर्थात किसी को जमानत दी गई या नहीं इस पर टिपणी करना सीधे सीधे न्याय पालिका के उपर टिपणी करने के समान है भाई अगर आप देखें तो इसी आधार के उपर अभी संजय सिंग जी को तो बेल मिली है आप इस धंग से राजनेतिक आधार के उपर कोर्ट के निरणयों की के उपर समीक्षा आख्षेप और कटाक्ष नहीं कर सकते हैं इसके आगे और इस पश्ट रूप से कहा गया है वो गिवस टिकेट पर कंटेस्टिंग एलेक्शन और को परचेज़ एलेक्टरल बॉंड इस नोट दी कंसर्ण आफ दा कोर्ट यह बहुत महत्वपूर प्रेक्षण है इस वरी सिगनिफिकेंट अब्जवेशन बाई दा हाई कोर्ट कि किसको टिकेट दिया गया किसने एलेक्टूरल बॉंड लिया इस विशे का कोर्ट की प्रोसीडिंग से कोई लेना देना नहीं है अर्थाथ जो एक कानूनी विशे को वह राजनेतिक विशे को बताने का प्रयास कर रहे थे अर्थाथ जो एक कानूनी विशे को वह राजनेतिक विशे को बताने का प्रयास कर रहे थे that was cleverly when he was trying to put a cover of technicality on their hidden motive of politicality which has been totally discarded by the court अब देखिए एक और बिंदू पे कहा है the investigating agency under the criminal jurisprudence can't be directed to conduct the investigation as per convenience of the person जो वो बार बार कहते थे की ED हमें ये बताए कि इस तरीके से मुझे जवाब देना या उस तरीके से मुझे इस capacity में बुलाये जा रहा है इस capacity में बहुत इस पश्ट का आए कि आरोपी को ये अधिकार नहीं है किसी वेक्ति को कि वो ये तै करे कि किन नियमों किन प्रावधानों या किस प्रक्रिया के तहत अथवा किस रूप में जाच agency उससे जाच करना चाह रही है अगला बिंदू और गंभीर है अगला बिंदू और गंभीर है अगला बिंदू और गंभीर है दे कोर्ट वोंट ले डाउन different categories of law one for common citizens and other granting special privilege to chief minister आम आदमी पार्टी पुना अंडरलाइन करके बहुता हूँ आम आदमी पार्टी के तथा कथित आम आदमी मुक्च मंत्री के बारे में इस पष्ट रूप से मानी नियाले कह रहा है कि सामान ने आम आदमी के लिए एक नियम और आम आदमी पार्टी के मुक्च मंत्री के लिए दूसरा नियम यानि नाम तो आम दीवाने आम और चाहते हैं कि डील किया जाए दीवाने खास की तरह तो ये खासो खुसूस खासियत पूरी तरीके से खारिच कर दी गई कोट के द्वारा पुना मैं कहना चाहता हूँ ये सबसे महत्पून बात है ये वही थे जो नाना प्रकार की चीजे कहते थे मैं बंगला नहीं लूँगा, मैं गाड़ी नहीं लूँगा, मैं टोपी पहनूँगा, मैं सिकूर्टी नहीं लूँगा बगरा बगरा जबकि मैं सारी बाते कर रहा हूँ, ये सारी चीजे आवशक्ता होती है सुरक्षा ग्यावशक्ता होती है परन्तु ये जो आम आदमी का चोला था वो पूरी तरीके से धराशाई हो गया चूंकि वो खुद एक खास टीटमेंट चाह रहे थे इसके उपरान कोट कहता है कोट on necessity of arrest जो उन्होंने कहा कि क्यों उनको हिरासत में लेना चाहिए ED was in process of enough material which has led to arrest of केजरीवाल non-joining of investigation by केजरीवाल delay caused by him was also impacted those in the judicial custody अर्थात उनका बार बार ED के संबन को दरकिनार करना जवाब देने से मना करना यह गलत था और परयाप्त material उपलब्द था उनसे पूछतास और जाच करने के लिए दूसरा एक गंभीर बात कही गई जो बार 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 नियाईक प्रक्रिया को राजनेतिक रंग देने का प्रयास और उसके उपर राजनेतिक आक्षेप करने का प्रयास है उस पे कोट ने साफ कहा है Judges are bound by the law not by the politics आप उसमें राजनीति करना चाहते हैं चूँकि आप लगातार नोनो संबन डिले कर रहे थे चूँकि आपको पता था कि लोग सभा का चुनाओ आने वाला अनायास नहीं आने वाला था इस कारत यह हो गया कि आप नियाईक प्रक्रिया को राजनेतिक दहलीस तक ले जाने का कारे आप कर रहे थे कोट ने इस पस्ट कहा है किसी भी प्रकार की राजनेतिक गदविरी से नियाईक प्रक्रिया प्रभावित होने वाली नहीं अर्था टाइमिंग वाली बात धुस्त हो गई देन उसके आगे और उससे गंभीर बात कही है पोलिटिकल कंसीडरेशन्स कांट बी ब्रॉट बिफोर कोर्ट अफ लॉव जो इस प्रकार की बात कहना कि चुनाव आ रहा है वैसे तो ये लोग इस बात के बड़े आदतन शरारती है याद करिए 2019 के लोग सबा से पहले कॉंग्रेस पार्टी के नेतावी वकील का चोला होड का शीराम जन्मुमी के मुद्दे पर भी यही कह रहे थे कि चुनाव आ रहा है तो इसको बाद में करिए आज भरष्टाचार के मुद्दे पर चुनाव आने की बात पर कही तो कोर्ट साफ साफ कह रहा है कि कि किसी भी प्रकार का राजनेतिक संदर्भ न्यायले के समक्ष देना उचित नहीं है इसके उपरांद कोर्ट कहता है कोर्ट आर कंसर्ण विद दा कॉंसिचूशनल मॉरेलिटी नॉट दा पॉलिटिकल मॉरेलिटी कोर्ट साफ कहता है कि यह जो आप तथा कथे अपनी नेतिकता राजनेतिक का बात करते हैं इससे कोर्ट को कोई मतलब नहीं है वो केवल हार्ड कोर फैक्स के बारे में कहता है अब आगे की बात और भी गंभीर है जो कहते थे चवन्नी नहीं मिली इस पॉइंट में मन्नी नियाले कहता है इस कोर्ट होल्ट एट एड़ी वास एबल तो प्लेस इनफ मेटीरियल स्टेट्मेंट अब अप्रूवर्स और उन केंडिडेट स्टेटिंग इस पॉइंट इस पॉर गोवा एलेक्शन इट कम्प्लीट से चेन रिगार्डिंग प्रत्याशी ने यह बयान दिया है कि उसको इसी प्रकार का धन इसी सोत से प्राप्त हुआ है तो यह प्रत्म द्रश्टेया इस संदेह की पुष्टी करता है कि पैसा कहां से है जो कहते थे चवनी नहीं मिली अब चवनी नहीं वो करूणों का ट्रेल मिल रहा है इसलिए हम यह बात साफ कहना चाहते हैं कि इंडिया अगेंस करप्षन की अन्ना करांती से शुरुआ हुआ अंदोलन आज के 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 में तबदील हो गया है यानि केजरी करप्षन करांती में तबदील हो गया है एक दशक के अंदर इतना बड़ा पराभाव संभावता भारत की राजनीत में कभी देखने को नहीं मिला होगा और इसी के साथ एक बात और साफ हो गई है यह तथा कतित इंडी गठबंदन के नेताओं ने उसी राम लीला मैदान में जहां इंडिया अगेंस करप्षन की करांती हुई थी वहां जिस करप्षन को लेकर रैली की थी अब साफ हो गया कि केजरिवाल जी विगत तीस पैंतिस वर्षों से जेल के अंदर बाहर जाने का जो क्रम चल रहा था वो तमाम नेता शी लालू प्रसाद यादव जी से लेके शुबू सोरेंजी से लेके डीम के के नेता करणवानी धीक कनीमो जी एराजा से लेके अन्यान नेताओं से रत्ती भर भी अलग नहीं है नियाईक दृष्टी से वो ठीक उतने ही दोशी है जितने नेताओं के साथ आज खड़े थे तो आप सोचिए वो कहां से कहां खड़े हो गए और उस से आदा गंभीर बाती है आज आपने देखा कि तरणमूल कॉंग्रेस के सांसद जो की पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा को कवर फायर देने के लिए चुनाव आयोक के पास गए थे तो उनको बचाने के लिए ये मौसेरे भाई आम आदमी पार्टी वाले उनको कवर फायर देने के लिए गए थे अर्थाद इन पार्टीयों का चेहरा और चरित्र पूरी तरीके से उजागर हो गया है जब ये साफ साफ कहा जा सकता है कि आज जो कुछ हुआ है इसने भारत की राजनीती में जन सामाने के लिए और भारत के प्रबुद नागरिकों के लिए एक प्रश्न छोड़ा है कि कई बार ये नई राजनीती के प्रयोग का च्छलावरन लेकर जो लोग आते हैं उनकी पूरी तरीके से आज साफ साफ सब के सामने आ गया है अब इस पष्ट रूप से इस विशह को लेकर चूंकि श्री केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री है तो इस संदर में हमारे पास हमारे साथ सजदेवा जी जो दिल्ली के पुर्देश अध्यक्ष हैं वो इस संदर में अपना विचार रखेंगे धन्यवद भाई सब भूल गए केजरिवाल कि जिन्दगी में जब आप चोरी करते हैं तो उससे कई गुनाज जैदा आपको उसी जिन्दगी में चुकाना पड़ता है आज दिल्ली के करोड़ों लोगों की तरफ से हर दिल्ली वाला एक ही सवाल पूछ रहा है कि केजरिवाल तुमने दिल्ली को शर्मसार किया है